हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, यदि आप jharkhand से हैं और अपना driving licence को download करना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ही इसे ईज़िली download कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ जाना है और प्ले स्टोर को खोल लेनी है। प्ले स्टोर खोलने के बाद दोस्तों आपको डिजी लॉकर ऐप को सर्च कर लेनी है और इसे download कर लेना है और फिर इसे दोस्तों ओपन कर लेनी है। दोस्तों, डिजी लॉकर जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया एक ऐप है जिसके माध्यम से आप अपना डॉक्यूमेंट्स को download कर सकते हो। ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देता है। यहाँ पे साथियों आपको गेट स्टार्टेड का बटन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, एक साइन इन का और दूसरा क्रिएट अकाउंट का। सिंपली साथियों क्रिएट अकाउंट के ऊपर आपको क्लिक कर लेनी है। आगे दोस्तों यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे पूरा नेम डालना है, जो भी आपका आधार कार्ड में नाम होगा उसे आपको यहाँ पे डाल लेनी है। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है। साथियों यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ मोबाइल नंबर, यहाँ पे दोस्तों आपको अपनी इच्छा के अनुसार से छः डिजिट का पिन डाल लेना है। फिर दोस्तों ईमेल आईडी यहाँ पे भर लें और यहाँ पे आपको आधार नंबर डाल लेनी है। उसके बाद सबमिट का बटन दिया गया है दोस्तों। सबमिट करने के बाद आपको जो है वो डिजी लॉकर ऐप के ऊपर रीडायरेक्ट कर दिया जाता है। साथियों डिजी लॉकर ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरह से होता है। आपको यहाँ पे चार ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, एक होम का, दूसरा सर्च का, तीसरा इश्यूड का और चौथा मेन्यू का। दोस्तों आपको सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट चुन, चुनने का ऑप्शंस दिया जाता है। देख पा रहे होंगे यहाँ पे स्टेट्स लिखा हुआ है, लेकिन इनमें से आपको jharkhand नहीं देखने को मिल रहा है दोस्तों। सो आपको एक्सप्लोर मोड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे आनी है और नीचे आने के साथ में ही दोस्तों jharkhand का आपको लोगो देखने को मिल जाता है और jharkhand यहाँ पे jharkhand स्टेट देखने को मिल जाता है। सिंपली साथियों इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेनी है। यहाँ पे कई सारे सर्टिफिकेट्स को आप download कर सकते हैं। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है दोस्तों। नीचे आपको driving licence देखने को मिल रहा है, तो सिंपली driving licence के ऊपर आपको क्लिक कर लेनी है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको जो है दोस्तों यहाँ पे आपका नेम ऑटोमेटिकली रहेगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिकली रहेगा, यहाँ पे डीएल नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। डीएल नंबर तो आपका जो driving licence नंबर है दोस्तों, डीएल का मतलब driving licence और एनओ मतलब नंबर, तो आपका driving licence नंबर जो भी होगा साथियों यहाँ पे आपको डाल लेनी है। उसके बाद गेट डॉक्यूमेंट के बटन दिया गया है, सिंपली गेट डॉक्यूमेंट के बटन के ऊपर आपको क्लिक कर लेनी है। आपका जो डॉक्यूमेंट्स होगा दोस्तों, यानी जो आपका driving licence होगा, वो ईज़िली download हो जाएगा। फिर चाहे तो दोस्तों उसे प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर अपने मोबाइल के अंदर सेव भी करके रख सकते हैं। उम्मीद करते हैं साथियों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।